कि हर्यान से राजबाला जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार घ्री मेरे बहुत साई दिक्त पर देर ऐसे से पूरी चांग में दिक्कत रहनें लगई और ये मेरा वजन अठासी चिलो है जी और बीपी बीडेट सो रहा है जी शूप बड़ भी एक्टोस्ती रहा है जी अच्छा अच्छे खंद केलर जी है सब्दी सब्दी मेरे राथ कोई नी सांस में आता सब्दी रुख जाए जिनाज बंद हो जाए है संदे पाणी का कोई काम नी कर सकती है सबसे पहले कौन सा इलाज करना चाहते है पहले मैंने जीज़ गोंचिया मंगवार अच्छा है बीज दिन चलगा तक ले रही हूँ जोना ताइम अच्छा क्या फरक है आप तक तो नहीं है जी कुछे बीज दिन में या तो कम होना चाहिए या ज़्यादा होना चाहिए ज़्यादा हो रहा जी ज़्यादा होना भी अच्छा है और इसको आप पांच दिन दर्द की दवा लिजे साथ में देखिए ये दर्द की दवा लिए नहीं तो ये ज़्यादा नहीं होता कम होता ये प्रकर्टिक दवा है जो सौ लोगों में एक या दो को दर्द बाढ़ा के फिर कम करती है तो पांच दिन दर्द की गोली ले सिर्फ और ये लेते रहें ये लेते रहें पहले ये इलाज कर ले उसके बाद जब ये आपका इलाज पूरा हो जाए तो दमे का इलाज करना दमे का इलाज के लिए मैं जो दवाएं लिखवाता हूँ आप चाहें तो अभी से लिख लें कभी फोन नहीं मिले लेकिन ये पूरा कर लें दर्द की गोली पांच दिन खाएं वेस्टन ट्वालेट यानि कुर्सी वाला शोचाले जरूर यूस करें आप हर्याने वाले हो बहुत महनती होगए मेहनत कम कर दो थोड़ा बिलकुल ज़डू पहुचा कुछ नहीं करना वज़न नहीं उठाना आप से मेरी निवेदन है देखो हर्याने वाले बहुत पहेंती होते हैं ओरते तो बहुत ज़्यादा अब डमे वाले के लिए देखिए सपिस्तान उननाब अलसी लिख लीजे सपिस्तान उननाब अलसी ये सो सो गिराम खरीदें और इसमें तीस गिराम पीपले मिलाएं जो किचन में आपके होती है पीपला मूल भी कहते हैं हंदी में तीस गिराम पीपले मिलादें बाकी चीजे सो सो गिराम सपिस्तान उननाब अलसी सो सो गिराम पीपले तीस गिराम इनको पाडर बना ले सुबह ि सुबह नहार बूँ एक चमच खाकर गरम पानी प्या करें और ये पाश साथ पहीने लगातार आप करें तो आपकी नाक का नजले का भी मर्स ठीक होना मुम्किन है लगिन जल्दी मत करना इत्फाक से आपका दर्द बढ़ गया है मैं बहुत खुछ हूँ के दवा काम कर रही आपको बहुत बुरा लग रहा होगा प्लीज मेरी बात मान के पांच दिन जाद की दवा इसके साथ में खाएं फिर आपको कभी जरूत नहीं पढ़नी चाहिए ऐसा मेरा अनुभा होए जी और अभी मत लेना ये आप इसकी दवा वैसे बीपी और शुगर की दवा जो है जैतुन का सिरका लेकिन अभी मत लेना पहले आप नजले का इलाज करना उसके बाद इस्तेमाल करना तो आपको फाइदा मुम्किन है